Hello everyone, welcome to the YouTube channel of Hopes and Dreams Universal School. Subscribe our channel and press the bell icon button to get the notification of our new videos. Thank you.
Hello students, now we read chapter seven safety first. सबसे पहले आपकी सुरक्षा। तो सबसे पहले आपकी सुरक्षा क्यों ज़रूरी है? इमेजिन करो कि आप किसी नुकीली चीज़ से खेल रहे हो, प्लेइंग कर रहे हो और वो अचानक आपको लग जाती है तो आपकी तो चोट लग गई ना, है ना? अगर यही आपने उस नुकीली चीज़ से प्लेइंग नहीं की होती, उसको साइड में रख देते, है ना, तो आपकी चोट नहीं लगती। या आप रोड पर भाग रहे हो, भागते भागते आप किसी चीज़ से टकरा गए, लाइक साइकिल या ऑटो रिक्शा किसी से भी, तो आपको चोट लग गई, है ना? अगर यही आप रोड पे संभल के ध्यान से चलते तो आपको चोट नहीं लगती। तो ऐसी कई चीज़ें हमारे डेली में होती है जो हम ध्यान नहीं रखते, बट अगर हम उसे ध्यान में रखें तो हम चोट लगने से या हमारी जो है कि कोई बड़ी प्रॉब्लम होने से बच सकती है। तो वो हम कैसे कर सकते हैं, अब हम इस चैप्टर में पढ़ेंगे कि हम अपनी सेफ्टी कैसे कर सकते हैं। One day Anil came to the class with the bandage in on his knee. एक दिन अनिल अपनी क्लास में आया तो उसकी नीज पे, घुटने पे पट्टी बंधी हुई थी। टीचर, what happened Anil? तो टीचर ने पूछा क्या हुआ? Anil, while playing with my friend, जब मैं अपने फ्रेंड्स के साथ प्लेइंग कर रहा था, I run across the road to bring the ball. तो मैं बॉल लेने के लिए सड़क के पार गया था। As I was picking up the ball, और जैसे ही मैंने बॉल उठाया, an auto came and hit me, और तभी वहाँ से एक ऑटो आया और उसने मुझे हिट कर दिया। अब देखो, ऑटो वाले ने तो सड़क पर जाना ही जाना है, है ना? तो आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि आप रोड पर नहीं प्लेइंग करें, है ना? अब आपने प्लेइंग किया, बॉल उठाने गए तो ऑटो वाले ने मार दिया। अब ऑटो तो रोड पे चल रहा है, उसको नहीं कई बार ध्यान में रहता। Teacher, Anil you should be careful when you are on the road. तो टीचर ने बोला कि अनिल आपको अपना ध्यान रखना ही चाहिए जब आप रोड पर होते हो। अनिल, यस टीचर, हाँ teacher. Teacher, today let me tell you about the safety rule. तो टीचर ने बोला आज मैं आपको कुछ सेफ्टी रूल्स के बारे में बताएंगे। सेफ्टी ऑन द रोड. तो सबसे पहले हम देखेंगे कि रोड पे हम किस तरह से अपनी सेफ्टी कर सकते हैं। We must walk only on the footpath और to the left side of the road. हमें हमेशा फुटपाथ पे या रोड के लेफ्ट साइड पर ही चलना चाहिए। We must always cross the road at a zebra crossing. हमें हमेशा रोड को जेब्रा क्रॉसिंग पर ही क्रॉस करनी चाहिए। जेब्रा क्रॉसिंग क्या होती है?
जेब्रा क्रॉसिंग पैदल चलने वालों के लिए बनाया गया एक माध्यम है। ये ब्लैक या वाइट पट्टियों से मार्क किया होता है। ओके, तो यहाँ पर पैदल चलने वालों को पूरे आधार अधिकार प्राप्त है, मतलब वो यहाँ पर कंफर्टेबली पैदल आराम से सड़क क्रॉस कर सकते हैं। और यहाँ पर आपको ये जो मार्क दिया हुआ है, ये जो चिन्ह दिया हुआ है, ये जेब्रा क्रॉसिंग का चिन्ह है। और crossing the road we must first look to the right, then look to the left and to the right again. जब भी हम रोड क्रॉस करते हैं तो हमें सबसे पहले दाएँ देखना चाहिए और उसके बाद बाएँ देखना चाहिए और उसके बाद फिर से हमें दाएँ देखना चाहिए और फिर हमें रोड क्रॉस करनी चाहिए। We must never play on the road. हमें रोड पर कभी भी प्लेइंग नहीं करनी चाहिए, कभी भी नहीं खेलना चाहिए। We see cycles, cars, scooters, autos, lorries, buses and people moving on the road. हम देखते हैं cycles, car, scooter, auto, lorries, lorries होती है बड़े बड़े ट्रैक्टर, बसेस और पीपल। ये जो लोग सड़क पर मूव करते हैं उन्हें क्या बोला जाता है? Traffic. This is called traffic. अब हम कई बार जाते हैं रास्ते में तो बहुत भीड़ होती है, कहीं से स्कूटर आ रहा है, बाइक आ रही है, साइकिल आ रही है, कार्स आ रही हैं, है ना, लोग होते हैं, फिर हम लेट पहुंचते हैं तो हम क्या बोलते हैं कि रास्ते में ट्रैफिक बहुत था। तो जो मूव रोड पर ये जो चीज़ें मूव करती हैं, ये सब मूव करते हैं, इन्हें ट्रैफिक कहा जाता है। Have you ever seen a pole with lights in the middle of the road? आपने कभी रोड के मिडल में बीचों बीच चौराहे पे लाइट्स देखी है? पोल लगा हुआ है जिस पे लाइट्स होती है, खंबा। They are called traffic lights. इन्हें क्या बोला जाता है? Traffic lights. The traffic lights also called traffic signals. जो ट्रैफिक लाइट्स हैं इन्हें ट्रैफिक सिग्नल्स भी कहा जाता है, ट्रैफिक संकेत, यातायात संकेत। Control the traffic on the road. ये रोड पर ट्रैफिक कंट्रोल करते हैं। वो कैसे? How do the traffic lights control the traffic? Traffic lights traffic कैसे कंट्रोल करती है? फर्स्ट देखो, जो ये ट्रैफिक लाइट्स होती है उस पर थ्री लाइट्स होती है, रेड कलर की, ऑरेंज कलर या येलो कलर की और ग्रीन कलर। रेड और ग्रीन होती है बट कईयों में ऑरेंज होती है या फिर येलो होती है। तो रेड मीन्स क्या होता है? स्टॉप। जिस साइड रेड कलर की लाइट ऑन होती है तो वहाँ पर जो लोग आने वाले होते हैं वो रुक जाते हैं। उनका मतलब होता है कि वहाँ पे रेड लाइट का मतलब होता है स्टॉप, रुक जाओ। Orange, yellow means be ready to go. अब मान लो रुक गए तो इतने में अगर ऑरेंज या येलो लाइट ऑन होती है तो इसका मतलब ये है कि आप अब चलने के लिए रेडी हो जाओ।
ग्रीन मीन्स गो और ग्रीन लाइट्स होते ही मतलब होता है कि अब आप वहाँ से चलो। Okay, we should follow this traffic rules. This rules are made to keep us safe and sound. ये जो ट्रैफिक रूल्स है हमें ये फॉलो करने चाहिए, ये मानने चाहिए। These rules are made to keep us safe and sound. ये जो रूल्स है ये हमें सुरक्षा और सावधानी, ये हमारे सुरक्षा और स्वास्थ्य के लिए बिल्कुल सही है, ये हमारी सुरक्षा के लिए ही बनाए गए हैं। अगर हम इन्हें फॉलो नहीं करेंगे, बाई चांस अगर उन्होंने बोला कि रेड लाइट है तो हमें रुक जाना चाहिए, क्योंकि दूसरी तरफ से ट्रैफिक आ रहा होता है। अगर हम नहीं रुकेंगे और सीधा चले जाएंगे तो हो सकता है कि हमारे साथ कोई हादसा हो सकता है। इसलिए हमें इन ट्रैफिक सिग्नल्स का रूल्स जो भी हैं इन्हें फॉलो करना चाहिए, क्योंकि ये हमारी सुरक्षा के लिए ही बने हैं।
Now we read about the safety at home. हमने सेफ्टी एट रोड रीड कर लिया, अब हम रीड करेंगे सेफ्टी एट होम। हमें घर पर अपनी सेफ्टी कैसे करनी चाहिए। Never try to light a match stick, it may burn your fingers. आपको कभी भी मैच स्टिक के साथ प्लेइंग नहीं करना चाहिए या उसको ऐसे ही मजाक में नहीं यूज़ करना चाहिए, वो आपकी, उससे आपकी फिंगर्स भी जल सकती हैं। Do not play with the blade, knife और अ पेयर ऑफ सीजर। आपको कभी भी ब्लेड, नाइफ और सीजर्स के साथ प्लेइंग नहीं करना चाहिए। They are very sharp and may hurt you, hurt you. ये बहुत तेज़ धार होते हैं जो आपको नुकसान पहुंचा सकते हैं। Do not play with electric wires और switches because you may get a shock. आपको कभी भी इलेक्ट्रिक वायर्स और स्विचेस के साथ नहीं प्ले करना चाहिए। कई बच्चे होते हैं कि जो स्विचेस होते हैं है ना, उनको अप डाउन अप डाउन करते रहते हैं, ऑन ऑफ ऑन ऑफ, तो ये सब नहीं करना चाहिए, आपको एक बड़ा झटका भी लग सकता है। Do not rush down और push anyone on the staircase. आपको कभी भी धड़म से नीचे नहीं आना चाहिए या फिर आपको किसी से को भी स्टेयर से पुश नहीं करना चाहिए। ओके, नीचे नहीं धकेलना चाहिए। Do not jump from the walls. आपको कभी भी दीवार से नहीं कूदना चाहिए, कभी भी दीवार से जंप नहीं करना चाहिए। Follow safety rules on the road and at home. आपको सेफ्टी रूल्स घर पर और रोड दोनों में ही फॉलो करने चाहिए। These rules help us to live safely and happily. ये जो रूल्स है, ये जो सेफ्टी रूल्स बने हैं, ये हमारे स्वास्थ्य और हमें खुश रहने में मदद करते हैं। अब देखो, अगर हम सेफ्टी रूल्स फॉलो करेंगे है ना, तो हमारे साथ कोई भी नुकसान नहीं होगा, हमें कोई चोट नहीं पहुंचेगी, जिससे हम खुश भी रहेंगे और हेल्दी भी रहेंगे, है ना। तो ये जो सेफ्टी रूल्स है ये हमें स्वस्थ और खुश रहने में मदद करते हैं।
Safety in the classroom. अब देखो आपने सेफ्टी घर पे कर ली, रोड पे कर ली, अब क्लासरूम में क्या सेफ्टी करते हो जहाँ पर आप सब बहुत सारी शैतानियाँ करते हो। Do not throw a duster or a piece of chalk at one another. आपको कभी भी एक दूसरे पे डस्टर या चौक का पीस थ्रो नहीं करना चाहिए। कई बच्चे क्या करते हैं, जब फाइट हो जाती है तो आपस में क्या करते हैं कि चौक के टुकड़े उठा उठा के एक दूसरे को मारते हैं, बट ऐसा नहीं करना चाहिए क्योंकि वो अगर लग जाते हैं तो वो बहुत बुरी तरीके से लगते हैं, बहुत बुरी तरीके से चोट लग जाती है। Do not jump और रन ओवर द डेस्क. आपको डेस्क के ऊपर से जंप और रन नहीं करना चाहिए। Do not use blades to sharpen pencil. आपको कभी भी अपनी पेंसिल को शार्प करने के लिए ब्लेड यूज़ नहीं करना चाहिए, but use only pencil sharpeners. आपको हमेशा पेंसिल शार्पनर्स ही यूज़ करना चाहिए। Okay, safety in the playground. अब प्लेग्राउंड में क्या सेफ्टी कर सकते हैं हम? Do not play near thorny bushes और बार्ब्ड वायरस। आपको कभी भी झाड़ियों, कंटीली झाड़ियों और कांटेदार जो वायर्स होती है उनके पास नहीं खेलना चाहिए। आपने देखा होगा कई घरों के बाहर या कहीं पर कांटेदार वायर्स होती है, तार लगी होती है कांटों वाली, है ना, उसके पास नहीं प्लेइंग करना चाहिए। व्हेन यू प्ले, जब आप प्ले करते हैं, follow the rules of the game. आपको गेम्स के रूल फॉलो करने चाहिए। ये नहीं है कि बस सुने नहीं सुने बस अपना गेम खेलने लग गए, बट आपको हमेशा पहले गेम्स के रूल्स समझने चाहिए, उसके बाद ही आपको गेम प्ले करनी चाहिए। Play with the sports spirit and do not play a rough game. आपको हमेशा एक खेल भावना से ही खेल खेलना चाहिए। ये नहीं है कि उसको हराने के चक्कर में, मैं जीतने के चक्कर में आप उसको गलत कर दो या उसको धक्का मार दो या उसको हानि पहुंचाओ, ऐसा नहीं करना चाहिए। आपको हमेशा खेल खेल की भावना से ही खेलना चाहिए, लड़ाई झगड़ा करके या रफ गेम नहीं खेलना चाहिए। Now follow safety rules to keep yourself safe. आप सेफ्टी रूल का पालन करें खुद को सुरक्षित रखने के लिए। अगर आप खुद को सुरक्षित रखना चाहते हो तो जो सेफ्टी रूल्स है उनको, जो सेफ्टी नियम है, सुरक्षा के नियम है, इनको पालना करनी चाहिए, मतलब इन्हें फॉलो करना चाहिए। Okay student, now we read this chapter. We read safety on road, safety at home, safety at classroom, safety in the playground and traffic lights. Okay, तो ये सब रूल्स आपको फॉलो करने चाहिए। Follow safety rules to keep yourself safe. Okay student, if you have any problem please write on the comment box. Goodbye. और अगर आपको ये चैप्टर अच्छा लगा और आप समझ गए इसे अच्छे से तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में थैंक यू या कुछ लिखकर कमेंट करें। ओके, कि आपको ये चैप्टर कैसा लगा। Okay, goodbye students.